असलामेकूम वेलकम बैक वेलकम टू अनदर टिटोरियल मैं आप लोगों को वीरे से रेंडरिंग करना से खाऊंगा माया के साथ बहुत बेसिक बहुत बेसिक दो चार चीज़े में ताहूंगा और रेंडर आपको मैं दिखा देता हूं किस क्वालिटी का होगा कि चेक करें जड़ा इसका रेंडरिंग कैमरा सेट कर लेता हूं इसमें मैंने एक प्रजेक्ट बनाया है हो यह उसका विव मुझे लिखा रहा है इस्पेक्टिव के साथ इसका रेंड है ट्रॉक को रेंड है कि वीडिया के साथ रेंडरिंग बहुत असान है कुछ प्लगीन नस वो लगाने और आपको कान आपको यह था एक है अच्छा है इस टाइम लगए रेंडरिंग में इस टाइम ऑल गुर्ट रेंडरिंग वेट आरमास्ट हो गया रेंडर यह आप बोक्स देख रहे हैं यह CPU के कोई है एक एक कोई एक बोक्स बना के रेंडर करते हैं और हम रेंडरिंग के लिए सुचते हैं कि शाइद ग्राफिक काड आचा होना जाए ग्राफिक काड व्यूपो पर काम करने के लिए अच्छा होता है मतलब आपका डेटिंग कर रहे हैं बना रहे हैं रन टाइम पर वो स्पोट ग्राफिक काड करता है रेंडरिंग के लिए परस ऐसा करता है अच्छा यह देखें चार मिनट पंतालीस सेंड में रेंडर हुआ है और दस मिनट का काम है ऐसी सेटिंग करके रेंडर निकालना अच्छा टिटोरियल ना होने के बराबर है माया के लिए पीडिमेक्स के लिए टिटोरियल के लाइन लगी हुए है अच्छा सिंपल क्या किया है मैं इसको कर लेता हूं इसको कर लेता हूं इसको कर लेते हैं इसको कर लेते हैं इसको कर लेते हैं इसको जान चुड़ाते है और शुरू से रेंडरिंग बनाते हैं इसके चानल जो चीज़ें हैं उनको फात्म कर देते हैं और यह बेसिक मेंटेरियल लगा देता हूं का जो सब चीजों के साथ आता है जो आ में आख आता है अभर कुछिटो में आपको चुरूर्ट थाया है उल सब रदीट के लिए आता है जो इस वे यह जो रह एलागा दो सब तो आता है कंचे लिए भीए खरेखिया देगा राट सक्ट खरेखियल नाता है जैसेन मेरा clear है, Hypershade खोलता हूँ, मैं Windows, shortcut हुए Windows, rendering editors, Hypershade, okay, Hypershade open किया है, मैं इसकी 2 nods है, वो फिलाल clear कर देता है, अच्छा मैं new scene में इसलिए नहीं बनाया था कि मैं आप लोगों को setting लिखा सका है, जै मैंने setting कि हुई है, फिलाल ये render लेखें, अब कैसा निकलेगा, अब ये कुछ भी नहीं निकले रही है, ऐसे ही निकलेगा, ठीक है, क्योंकि इसमें लाइट नहीं है, अच्छा नहीं सीनी स्क्रीन बनाया तक आप लोगों को रेंडर की सेटिंग दिखा सको, ठीक है, तो वीरे के लिए सेटिंग जो है, मेरी तरफ से वही रेक्रमेंडीड ह आप ये नॉट करने, तो खेर कोई फॉर्मेट वगह रही है, साइज वगह रही है, ठीक है, इसमें तो कुछ खास नहीं है, वीरे की सेटिंग में एक CPU होता है, 1 CD, CUDA है, ठीक है, आपने CPU करना है, इसे प्रोक्राशिट की जगा बकिट करना है, शेडिंग इसकी चेंज करन दो के, रेंडर मास्क डिसेबल, और फिल्टर जो है वो एरिये का लगाना है, और साइज की जो अमाउंट ये लिखिवी अमाउंट वह आपने, सेम लिख रहें है, ठीक है, ग्लेबल इल्मिनेशन अन करनी है, ये सेंटर वाला अंचेक करना है, ठीक है, इंजन ये रपना ह करने के जोथ नहीं बास, हीदर भी कुछ करने के जोथ नहीं होता है, बास, ये दो चार्चेता है, क्रियेट में जाके, लाइट मनाता हूं, वीरे की लाइट मनाऊंगा, इधर डूम की लाइट मना लेता हूं, सिंपल, ठीक है, डूम की लाइट ये फाइदा है, ये जो होती है बाइट फटी चीज़ भी तो डार्क नहीं होती है तो चारो तरफ से रोशनी ब्राबर होती है तो यह डूम लाइट जो है यह वह वाला रोल करती है इसकी सेटिंग देख लें अगर मैं इसके ऑप्शन में अलफा अफेक्ट अलफा को अचेक करूंगा तो इसका म इसकी लाइटिंग दो कर लेता हूं जड़ा लाइटर हो जाए और शेडर के लिए आप लोगों को मैं बताओं मैं यूज कर रहा हूं एक वीरे का प्लग इन जिसमें सेटिंगों शेडर बरे पड़े हैं वीरे के और बहुत असान है उनको यूज करना अब आपको बता दे इसकी एक स्क्रीप्ट होती है इस प्लग इन की यह चोटी सी इसको आपने माया के अंदर एक मर्टबा पेस्ट करना है अके इस प्लगीन का और माया का किनेक्शन बाग जाए क्मांड पॉर्ड में यह लिखके मैं इंटर कर देता हूं यह सब चीजे में फिलाल को सब्सक्राइब क्लियर ठीक है अब अब मैं करता हूं अच्छा एक निकालें लाइट लगाई है हमने लेंडर के साथ अब होंग है तो उसने बाइडिफार्ट यह शेडर बना दिया है अब कर देखें इस पर लाइट बहुत ज्यादा लग रही है तो मैं यूज करूंगा मैं अपने जो है यह देखने इसका नाम लिख रह हुआ है और लगीन में कोई भी यूज कर लोगा टेल स्टेल क्लाल मैं यूज कर लेता हूं कि आपने नाम टेल को यूज कर लेता हूं तू इस सेड़् सिक्सेस हो गया क्योंकि मैंने स्क्रिप्ट लिक्वीदी इक है आपर शेयड में यह शेयर था गया है अब मैं इसको स्लेट करता हूं इस बोड़ी को और इस थीस्री को इस पर लेता हूं इह दर से इसको असाइन मेटेरियल कर लेता हूँ और ठीक है इसको मैं क्लोज कर देता हूँ इसको अब मैं आता हूं दुबारा यह ले लेता हूँ मैं कलर्स टाय के लिए नहीं वैसी यह ट्रक पे असाइन करवा देंगे कर लेता हूँ अब ट्रक का सीन है कि इसमें कुछ मेरर है शीशे का एरिया है कुछ सॉलीड एरिया है कुछ ट्रक का इसको आइसलेट में लेकर जाता हूँ हाल एच पेस करके तो इसको मैं है है oh, बेंड लूप लेडिए है चाहिएड इसके टाइट यह है है इसकी इसके तायर का निकाल देते हैं भाइट विडिके स्टका भाइब कर इसको यह मैटिरियल ढेते हैं इक है मिर्ष को अधर आ जाते हैं और एक खालग नियुक्त ब्लैक का जाने जो जाते हैं हाइपर शेट की पोड़ से इसको मुल्ब पर देता हूं और इधर आता हूं एक ग्लास का मट्रीय ले लेता है को यह भी ग्लास का मट्रीले हैं ठीक है यह इसकी स्क्रीन है इस पे में इस पे में यह वाले शीडर ग्लास का प्रदेंग यह नहीं एक यह जाने यह तो यह तो यह ट्रांस पेनट हो जाएगा यह ऐसे जो ब्लेक त्लर रहना इसको चेंज करके अचेट हो यह तो यह नो यह लोगर लेते हैं अब टाइरों के लिए एक प्लास्टिक का पकड़ लेते हैं ताइर का प्लास्टिक का पकड़ लेते हैं जिसमें रिफ्लैक्शन नाओ नहींगे बराबर हो यह ठीक है एधर अरवर्ड वगढ़ा लग रहे है फाइपर शेड के अंदर के अध्या उर यह यह पर एपिवेसी क अब इनके रिम दे लिए भी एक शेडर ले ले लेता हूं कि जादा ताइम निलागे गांगे इसमें बस हर किसम भी जो शेडर हैं इस प्लग इन में रेडी यूग दूरा इनको उसमें इसको माइपर शेडर को प्लेर कर देता हूं तो सब्सक्राइब करें में इनको रैंडम भी फेस से इनके में स्लेट कर लेता हूं इतना काफी तो इस और इन प्रेग रवादिता हूं जाते है आपके अपनी च्वाइस पे है कि अब आप जो मर्जी शेडर लगाएं काफी सारी शेडर हैं उसमें काफी असान हो जाता है इसे का और एक कोई फ्लॉर का भी लगा लेते हैं इसे क्लियर करते हैं और एक फ्लॉर ले लेते हैं ग्राउंड जो है इसे ग्राउंड के भी हैं इसमें टेक्शिर वैसे स्टॉन वगेरा वाल करको बकल लेते हैं और फिल्लाव हमने क्या यही लिए है चॉकलेट में चॉकलेट ही लिए है और इसको स्लेक्ट करके ग्राउंड पर अच्छा जी हो स्ट्री आइसलेट किया है इसको अब गाम स्ट्रेट किया है इस पर चॉकलेट कर लेते हैं ठीक है एक बेसिक दो तीन हमने शेड़े इस पर अप्लाय कर लिए हम इनकी बस सेटिंग बागी रहेगी है इसको भी चॉकलेट कर देते हैं इसको पाके टाइम बचा सकें इसको जो पहले साथवा लेका है मैं कि इसको ट्रीप नर्फ कि आरेशन है इसको बाग आप इसके साथ इसका आए आफ जब फॉर्म के साथ था तो इधर लाइट इतनी ज्यादा थी क्योंगे वीरे के साथ वीरे के माटीरियल स्पॉर्ट इड है और मगारा जो है वो माया के डिफॉल्ट सोफ्ट्रेयर के हैं ठीक है तो इसके टाइड वेरे से कुछ रिफ्लेक्शन खतम कर दोते हैं ताइड को स अधर दोते हैं तो इसके अधर देखें यह उसको स्लेक्टिव एडियो पर एंटर कर लेका है अधर ताइम अलगे एक दम बलकुल टाइड बड़ बन जाएगा याँ यूंकि हमें रिफ्लेक्शन ही कतम कर दी है ठीक है तो सब शेडर जो हैं उनको इसी तरीके से हम स्लेट कर सकते हैं कर देखें बीचे सीड भी इसके अंदर जो थी वो भी यलो होगी पकड़के अबर आम तायर वाला जो है वो वाला उसमें लाएगे ना शेडर को अच्छा लगेगा उसे अधर वाला ये अच्छे इस टीट डैशबूट जो है बस टैशबूटिं करता फिलादमा ना इन श्रेविग द्राइड लेका है ये अगे इतना ताइम लगाओ शेडर रेंटिंग में उतना जबर बस्क्राइड लेका है ये इसका बारा एक रेंडर मार लेते हैं लेका है ये डाइड़ पर रेंडर बढ़ाये में वीडर बीस्ष फिलेट किया हो जो इंडर लेखते हैं इसके बाद मैं अप्लोड करने लगा हूँ रेंडरिंग ज़दा थेज करने जा तरीका क्या है मतलब मुल्टीपल अगर आपके पास PCS हैं तो उनकी नेटवर्किंग करके आप लोग रेंडरिंग कर सकते हो सिस्टम की अच्छा यह देखें यह रेडियर रेंडर है हमारा अब इसको में सेव करूं जो भी करूं अब रेंडर हमारा आपी और आपके विए टेक्सेयर ने हम ने एगता है इसकोम और इसकोम पर आपने कि पर आपके झालर्ट के रेंडर सूनियर और शूक्राइब शूलर्ट क्योंड प्योर्त न मीर्टन बेड़न सूल्ट